दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे मीडियाटेक के हीलियो के जी थर्टी फाइव प्रोसेसर को हीलियो के जी सेवेंटी प्रोसेसर के साथ और मीडियाटेक के helio P thirty five processor के साथ। दोस्तों, जब से मीडियाटेक का हीलियो का G thirty five processor launch हुआ है तो लोगों के मन में कई सारे डाउट आ रहे हैं कि ये प्रोसेसर कितना पावरफुल है, कहीं ये प्रोसेसर मीडियाटेक के हीलियो के जी सेवेंटी से ज़्यादा अच्छा तो नहीं है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपका पूरा कन्फ्यूजन दूर करेंगे, बस वीडियो में आप एंड तक बने रहें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हीलियो के जी सेवेंटी प्रोसेसर के बारे में। दोस्तों, ये प्रोसेसर ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पे बेस्ड है और एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है। बात कर लेते हैं इसके सी पी यू की, तो इसके जो प्राइमरी फोर कोर हैं ये आर्म कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव वाले मिल जाते हैं जो कि टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड हैं। बाकी जो बचे हुए फोर कोर हैं ये आर्म कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव पे मिल जाते हैं और ये वन पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड हैं और यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर बिट का सी पी यू देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं हीलियो के जी थर्टी फाइव प्रोसेसर के बारे में। तो ये प्रोसेसर एक ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पे बेस्ड है और एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है। बात कर लेते हैं इसके सी पी यू के बारे में, तो इसमें आपको आर्म कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री वाला सी पी यू देखने को मिल जाता है। और दोस्तों, इसके जो पूरे आठ के आठों कोर हैं ये टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे आपको मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर बिट का सी पी यू देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं मीडियाटेक के हीलियो के पी थर्टी फाइव प्रोसेसर के बारे में। तो ये प्रोसेसर भी ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पे बेस्ड है और एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है। बात कर लेते हैं इसके सी पी यू की, तो इसमें आपको आर्म कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री वाला सी पी यू देखने को मिल जाता है जिसकी जो क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की दी गई है। दोस्तों, ये प्रोसेसर भी इसके आठों कोर टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे आपको बेस्ड मिल जाते हैं और इसका जो सी पी यू का बिट है वो सिक्सटी फोर बिट का देखने को मिल जाता है। अब अगर यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इन तीनों ही प्रोसेसर में किस प्रोसेसर में आपको ज़्यादा दमदार सी पी यू देखने को मिल जाता है और कहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छी स्पीड मिलने वाली है, तो दोस्तों हीलियो का जी थर्टी फाइव और हीलियो का पी थर्टी फाइव इन दोनों में बिल्कुल आपको सेम क्लॉक स्पीड मिल जाती है जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की है और बिल्कुल सी पी यू भी सेम मिल जाता है जो कि कॉर्टेक्स का ए फिफ्टी थ्री का मिल जाता है। बात कर लेते हैं हीलियो के जी सेवेंटी में। दोस्तों यहाँ पे आपको क्लॉक स्पीड तो कम देखने को मिल जाती है इन दोनों ही प्रोसेसर के मुकाबले में, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो सी पी यू यूज किया गया है कॉर्टेक्स का ए सेवेंटी फाइव और ए फिफ्टी फाइव ये काफ़ी ही ज़्यादा दमदार है और इसकी जो स्पीड होने वाली है काफ़ी बड़ी। तो दोस्तों आप हीलियो के जो इनका कॉर्टेक्स दिया गया है ए सेवेंटी फाइव और ए फिफ्टी फाइव इनको आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं ए फिफ्टी थ्री कॉर्टेक्स के साथ। तो दोस्तों बिल्कुल ही जो हीलियो का जी सेवेंटी है इसका सी पी यू काफ़ी दमदार है और यहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छी स्पीड मिलने वाली है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मेमोरी की, तो हीलियो के जी सेवेंटी प्रोसेसर में आपको L P D D R four का सपोर्ट देखने को मिल जाता है जिसकी जो मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी है अठारह सौ मेगाहर्ट्ज़ की दी गई है और यहाँ पे जो मैक्सिमम मेमोरी साइज मिल जाती है वो आठ जी बी की देखने को आपको मिल जाती है और यहाँ पे जो स्टोरेज का टाइप दिया गया वो E M M C five point one देखने को मिल जाता है। अब अगर मेमोरी की बात कर लेते हैं हीलियो के जी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आपको L P D D R three और L P D D R four X दोनों का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और इनकी जो मैक्सिमम मेमोरी की फ्रीक्वेंसी है तो L P D D R three की नौ सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है, जबकि L P D D R four X की आपको सोलह सौ मेगाहर्ट्ज़ देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो मैक्सिमम की मेमोरी साइज दी गई है वो L P D D R three के लिए चार जी बी और L P D D R four के लिए छः जी बी देखने को मिल जाती है और यहाँ पे स्टोरेज टाइप की बात कर लेते हैं तो E M M C five point one का देखने को मिल जाता है।
अब अगर मेमोरी की बात कर लेते हैं हीलो के पी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे भी आपको L P D D R three और L P D D R four दोनों का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और इसकी जो मैक्सिमम मेमोरी की फ्रीक्वेंसी दी गई वो नौ सौ तैंतीस मेगाहर्ट्ज़ आपको L P D D R three के लिए मिल जाती है और सोलह सौ megahertz L P D D R four X के लिए देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर जो मैक्सिमम मेमोरी साइज मिल जाती है वो L P D D R three के लिए चार जी बी और L P D D R four X के लिए छः जी बी देखने के लिए मिल जाती है। और जो स्टोर, अब अगर यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इन तीनों ही प्रोसेसर में किस प्रोसेसर का मेमोरी और स्टोरेज ज़्यादा बढ़िया है और इसके मामले में कौन आगे है, तो दोस्तों इन तीनों ही प्रोसेसर में आपको L P D D R four X का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, लेकिन इसकी जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज़्यादा आपको मिल जाती है हीलियो के जी सेवेंटी में, जो कि अठारह सौ मेगाहर्ट्ज़ का है, जबकि हीलियो के जी थर्टी फाइव में आपको सोलह सौ मेगाहर्ट्ज़ का मिल जाता है और हीलियो के पी थर्टी फाइव में भी आपको सोलह सौ मेगाहर्ट्ज़ का देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं मैक्सिमम मेमोरी साइज़ की, तो आपको हीलियो के जी सेवेंटी में आपको आठ जी बी तक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि हीलियो के जी थर्टी फाइव और हीलियो के पी थर्टी फाइव में आपको मैक्सिमम छः जी बी तक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोस्तों मेमोरी और स्टोरेज के मामले में भी हीलियो का जी सेवेंटी आगे निकल जाता है। अब बात कर लेते हैं जीपीयू के बारे में दोस्तों, जो कि एक मेन फैक्टर होता है आपको गेमिंग के लिए। गेमिंग में आपको जो भी स्पीड मिलती है और आपको एकदम स्मूथ परफॉर्मेंस होता है, उसके लिए जीपीयू ही रिस्पॉन्सिबल होता है। तो बात कर लेते हैं जीपीयू के बारे में हीलियो के जी सेवेंटी प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आपको आर्म का Mali G fifty two M C two G P U देखने को मिल जाता है, जिसकी जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होती है वो 820 मेगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। और यहाँ पे जो आपको मैक्सिमम डिस्प्ले का रिजोल्यूशन मिल जाता है वो फुल एच डी प्लस का देखने को मिल जाता है। अब जीपीयू की बात कर लेते हैं हीलियो के जी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आपको I am जी का power V R G E eight three two zero वाला जी पी यू देखने को मिल जाता है, जिसकी जो मैक्सिमम जी पी यू की फ्रीक्वेंसी है वो छः सौ अस्सी मेगाहर्ट्ज़ की देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे जो डिस्प्ले का रिजोल्यूशन है मैक्सिमम वो आपको फुल एच डी प्लस का देखने को मिल जाता है। अब जीपीयू की बात कर लेते हैं मीडियाटेक के हीलियो के पी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आपको I M G power V R G E eight three two zero वाला same processor same G P U देखने को मिल जाता है, जो कि हीलियो के जी थर्टी फाइव में यूज किया गया। और यहाँ पे जो मैक्सिमम जी पी यू की फ्रीक्वेंसी मिल जाती है वो छः सौ अस्सी मेगाहर्ट्ज़ की देखने को मिल जाती है। और मैक्सिमम जो डिस्प्ले का रिजोल्यूशन है वो आपको फुल एच डी प्लस का देखने को मिल जाता है। अब अगर यहीं पे बात कर लेते हैं कि इन तीनों ही प्रोसेसर में सबसे बढ़िया जीपीयू आपको कहाँ मिल जाता है और किसकी जो स्पीड है, जो ग्राफिक्स है काफ़ी बढ़िया होने वाली है। दोस्तों जो हीलियो का जी सेवेंटी प्रोसेसर है, यहाँ पे आपको जो जीपीयू देखने को मिल जाता है, जो कि है आर्म का Mali G fifty two M C two, इसकी जो मैक्सिमम जीपीयू की फ्रीक्वेंसी है वो आठ सौ बीस मेगाहर्ट्ज़ की देखने को मिल जाती है, जबकि हीलियो के जी थर्टी फाइव में जो जीपीयू यूज किया गया उसकी जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी आपको छः सौ अस्सी मेगाहर्ट्ज़ और हीलियो के पी थर्टी फाइव में आपको छः सौ अस्सी मेगाहर्ट्ज़ की देखने को मिल जाती है। यानी दोस्तों जीपीयू के मामले में भी हीलियो का जी सेवेंटी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है, अगर इसको हम कंपेयर करते हैं हीलियो के जी थर्टी फाइव और पी थर्टी फाइव से।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं मैक्सिमम कैमरा सपोर्ट की हीलियो के जी सेवेंटी प्रोसेसर में। तो यहाँ पे आपको सोलह प्लस सोलह के डुअल कैमरे का सपोर्ट मिल जाता है और 48 मेगापिक्सल का आप सिंगल कैमरा यूज कर सकते हैं और इन दोनों ही कैमरों से आप 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब अगर कैमरे की बात कर लेते हैं हीलियो के जी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आपको तेरह प्लस तेरह का डुअल कैमरा यूज कर सकते हैं और 25 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा यूज कर सकते हैं और इन दोनों ही कैमरों से आप थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब अगर कैमरा सपोर्ट की बात कर लेते हैं मीडियाटेक के हीलियो के पी थर्टी फाइव प्रोसेसर में, तो यहाँ पे आप तेरह प्लस तेरह का डुअल कैमरा यूज कर सकते हैं और पच्चीस मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा यूज कर सकते हैं और इन दोनों ही कैमरों से आप थर्टी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर फाइनली बात कर लेते हैं कि इन तीनों ही प्रोसेसर में कौन सा प्रोसेसर है सबसे ज़्यादा दमदार, तो दोस्तों हीलियो का जी सेवेंटी है सबसे बेहतर प्रोसेसर इन तीनों ही प्रोसेसर में, क्योंकि दोस्तों जो हीलियो का जी थर्टी फाइव है और हीलियो का पी थर्टी फाइव है ये दोस्तों बिल्कुल ही सेम मिल जाते हैं आपको। यहाँ पे आपको सी पी यू सेम मिल जाता है, आपको जी पी यू सेम मिल जाता है, आपको मेमोरी सेम मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको चेंज क्या किया गया पता नहीं, यहाँ पे हीलियो का जी थर्टी फाइव क्यों लॉन्च किया गया, यहाँ पे कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे बिल्कुल ही हीलियो के जो पी थर्टी फाइव है उसको कॉपी पेस्ट कर दिया गया है हीलियो के जी थर्टी फाइव के नाम से। दोस्तों दोस्तों आज के दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों अगर आपको कोई डाउट है तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, मैं बिल्कुल ही आपका रिप्लाई करूंगा और आपका डाउट क्लियर करूंगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, thank you for watching.